तो आज होने वाली कैबिनेट की बैटक में पाँच सरकारी कंपनियों में हिस्सा बिक्री पर मोहर लग सकती है आपको बता दे जी बिजनस को एक्स्क्लूसिफ जानकारी मिली है कि BPCL, Shipping Corporation, Concor, THDC और NIPCO में हिस्सा बिक्री पर आज फैसला हो सकता है सूत्रों के मताबिक सरकार, BPCL और Shipping Corp में अपना पूरा हिस्सा किसी एक ही कंपनी को बेचेगी साथी सरकार हिस्सा बिक्री का काम एक बार में ही पूरा करेगी आपको बता दे कि सच्चिवों का Core Group पहले ही इन कंपनियों में विनिवेश को मन्सूरी दे चुका है और हमारी सायोगी मोनिका इस खबर पर जादा जानकारी के साथ जुड़ चुकी है मोनिका पूरी जानकारी आप से चाहेंगे आज कैबिनिट की एहम बैटक है साड़े छे बजे शाम को जिसमें की वो डिस इंवेस्मेंट से रिलेटेट कुछ महत्वपून मुद्दो पर पैसला ले सकते हैं अभी हाली में जो Core Group of Secretaries on Disinvestment ने जो पांच सरकारी कंपनियों में सरकार की हिस्सेदारी को बेचने के लिए जो मन्सूरी दी थी तो उन्हीं पांच सरकारी कंपनियों में आज Strategic Disinvestment की जो है मन्सूरी मिल सकती है जिसमें Shipping Corporation, Concor, BPCL, THDC और नीपको जैसी कंपनियों के नाम शौमिल है सूत्रों के अनुसार BPCL में सरकार अपनी जो पूरी हिस्सेदारी है उसको बेचेगी और उन्हें उम्मीद है कि जो कंपनी है ये किसी प्राइविट प्लेयर के पास जाएगी और इसके साथ ही साथ Concor में कुछ वो 30% के अराउंड जो है अपने हिस्सेदारी को बेचेगे और उसको आज मन्सूरी मिल सकती है इसके साथ ही साथ कुछ ऐसी कंपनियों में कुछ सेलेक्ट कंपनी में सरकार जो है अपनी हिस्सेदारी को 51% से कम करने के लिए उस पर भी एहम फैसला हो सकता है अभी इसमें जो है पॉलिसी डिसीजन की जरूरत है अभी जो पावर है 51% कंपनियों ये जो पावर है ये कैबिनेट के पास है और सरकार चाहती है ये जो पावर है अल्टरनेटिव मेकैनिजम के पास आ जाए ताकि वी निवेश की प्रक्रिया में जो है तेजी आ सके इसके साथ ही साथ इंशूरेंस कंपनिय जिनकी बजट में घोशना की गई थी कि उनका मर्जर होगा तो उस मर्जर प्रक्रिया में जो तेजी लाने के लिए वो आल्टरनेटिव मेकैनिजम को बना सकते हैं तो इसको मंजूरी मिल सकती है इसके साथ ही साथ आई बीसी में बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे आपका इस एहम जानकारी के लिए मोनिका और